अस्सलाम वालेकुम जी, welcome to another video. आज की वीडियो में मैं आपको Qatar Embassy से DAE का डिप्लोमा जो होता है हमारा, उसको अटेस्ट करवाने का तरीक़ेकार बताऊंगा कि आपने DAE का डिप्लोमा अपना कैसे अटेस्ट करवाना है, उसकी मार्कशीट्स को कैसे अटेस्ट करवाना है, Qatar Embassy की तरफ से अभी करंटली क्या सिचुएशन है, उसकी क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट्स होती हैं, किस तरह अटेस्टेशन करवाए जा सकते हैं। तो आज की वीडियो में आपको ये मुकम्मल प्रोसेस में बताऊँगा और वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। जी तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज की वीडियो में हम जिक्र करेंगे DAE का डिप्लोमा, यानी कि डिप्लोमा इन एसोसिएट इंजीनियरिंग, जो कि पंजाब टेक्निकल बोर्ड की तरफ से या सिंध टेक्निकल बोर्ड की तरफ से या केपी की टेक्निकल बोर्ड की तरफ से इशू होता है, तो उसको Qatar Embassy से कैसे अटेस्टेशन उसकी करवाई जा सकती है। तो ये बड़ा एक सिंपल सा आसान सा प्रोसेस है, कोई इसमें मुश्किल नहीं है। अगर आपके पास DAE का डिप्लोमा है तो आपने सबसे पहले करना ये है कि आपने अपने डिप्लोमे को और उसके साथ आपके तीन साल की आपके पास मार्कशीट्स उनकी होती हैं, फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर की। आपने करना यह है कि सबसे पहले आपने उनकी बोर्ड वेरिफिकेशन करवानी है। पंजाब टेक्निकल बोर्ड के दफ्तर जाके आप उनकी वेरिफिकेशन अप्लाई कर सकती हैं। आपको उनकी वेरिफिकेशन का एक सील्ड इन्वेलप मिलता है आईबीसीसी के लिए। वो आप आईबीसीसी जो भी आपको नियरेस्ट हो, चाहे वो इस्लामाबाद है या लाहौर है, आप वहाँ के लिए उनका लेटर इशू करवा सकते हैं। तो करना ये होगा कि आपने अपनी डिप्लोमा प्लस तीनों साल की मार्कशीट, पहले ये होता था कि सिर्फ डिप्लोमे को तो आप अटेस्ट करवा सकते थे, उसके साथ मार्कशीट को अटेस्ट करवाना लाजमी नहीं होता था। तो अभी सिनेरियो ये इन्होंने लास्ट दो दिन पहले अपडेट दी है कि अब डिप्लोमे के साथ उसकी तीनों साल की मार्कशीट भी अटेस्ट हुआ करेंगी। तो जब आपने बोर्ड वेरिफिकेशन अप्लाई करेंगे तो आपने डिप्लोमे के साथ साथ तीनों साल की मार्कशीट की वेरिफिकेशन भी अप्लाई करनी होगी। तो आपने जैसे ही आपको वेरिफिकेशन का लेटर मिल जाएगा इनकी तरफ से, पंजाब टेक्निकल बोर्ड की तरफ से, आपने फिर आईबीसीसी चले जाना है। आईबीसीसी में जाएंगे, आईबीसीसी से भी सेम आपने वही प्रोसेस करना है, अपना डिप्लोमे को अटेस्ट करवाना है और डिप्लोमे के साथ साथ आपने अपने तीनों साल की मार्कशीट को भी अटेस्ट करवाना है। यानी कि आप टोटल चार डॉक्यूमेंट को, चार पेपर को प्रोसेस करेंगे, जिसमें पंजाब टेक्निकल बोर्ड शामिल हो जाएगा, उसके बाद आईबीसीसी शामिल हो जाएगा। जब आईबीसीसी से आपको अटेस्टेशन होकर मिल जाएगी, उसके बाद आपने वो चारों पेपर को अटेस्ट करवाना है फॉरेन ऑफिस से। फॉरेन ऑफिस से अटेस्टेशन, अगर आपकी आईबीसीसी और फॉरेन ऑफिस से अटेस्टेशन पुरानी हुई भी है तो फॉरेन ऑफिस की अटेस्टेशन का आपने खासतौर पर ख्याल रखना है कि वो दो हज़ार बीस से पुरानी ना हो। अगर दो हज़ार बीस के अंदर भी है तो उसका क्यूआर कोड जो उसके ऊपर लगा हुआ है वो वैलिड क्यूआर कोड होना चाहिए, इनवैलिड नहीं होना चाहिए। सम लोगों का होता है ऐसे कि उनके अटेस्टेशन पे क्यूआर कोड लगा तो होता है लेकिन वो क्यूआर कोड ओपन नहीं हो रहा था। तो क्यूआर कोड बिल्कुल एक्सेसिबल होना चाहिए और वो एक्टिवेट होना चाहिए। तो जब आप फॉरेन ऑफिस से भी अटेस्टेशन करवा लेंगे तो उसके बाद फिर आपकी Qatar Embassy के लिए जो आपका डिप्लोमा है और उसकी मार्कशीट है वो एलिजिबल हो जाएंगी। तो आपके टोटल चार पेपर अटेस्ट होंगे, जिसमें आपका ओरिजिनल डिप्लोमा शामिल होगा, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर की मार्कशीट शामिल होंगे। तो ये आपके टोटल चार पेपर अटेस्ट होंगे। अब इसमें पहले ये होता था कि सिर्फ डिप्लोमा आप करवा लेते थे, मार्कशीट करवाने की ज़रूरत नहीं होती थी। तो अभी आपको ये चारों पेपर अपने अटेस्ट करवाने पड़ेंगे। तो ये चारों पेपर ज़रूरी हैं, इसमें आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप सिर्फ एक साल की मार्कशीट करवा लेंगे, बाकी साल की मार्कशीटों को अटेस्ट ना करवाएं। तो ये चारों साल की मार्कशीट को अटेस्ट करवाना लाजमी है। तो Qatar Embassy से डॉक्यूमेंट की अटेस्टेशन के लिए, बोर्ड वेरिफिकेशन के लिए, आईबीसीसी, foreign office या किसी भी जगह से वेरिफिकेशन के लिए स्क्रीन के ऊपर दिए गए नंबर के ऊपर आप राब्ता कर सकती हैं और हमारी वेबसाइट भी विज़िट कर सकती हैं। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि जिन लोगों को अटेस्टेशन की ज़रूरत है उनकी मदद हो सके। तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में हाजिर होते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।